Hello friends, welcome to my channel. Missing number का यहाँ पे reasoning मैं कुछ लेके आया हूँ जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। तो चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है 12, 32, 72, 152, ये नंबर क्या है? तो missing number को फाइंड आउट करना है। तो पैटर्न क्या है देखिए, 12 से 32 कैसे आया है देखिए। फर्स्ट 12 टू 32 के बीच में डिफरेंस है 20, 32 72 के डिफरेंस है 40 और 72 152 का जो डिफरेंस है that is equal to 80। तो इसका देख सकते हैं 20 इंटू टू करेंगे तो 40 आ रहा है, तो 40 इंटू टू करेंगे तो 80 आ रहा है, तो 80 इंटू टू करेंगे तो 160 आ रहा है। तो इसके साथ इसका नंबर का डिफरेंस 160 होगा। मतलब 152 और 160 अगर आप ऐड करेंगे तो 312 ये नंबर होगा, 312 missing number. तो option A is the correct answer. Next question देखिए, 365 27 42 9। तो इस पैटर्न में देखिए एक नंबर छोटा है, दूसरा जो है बड़ा है, फिर छोटा है, फिर बड़ा, फिर छोटा बड़ा। तो इसमें आपको सेग्रीगेट करना है। देखिए थ्री ऑल्टरनेटिव नंबर देखिए, 3 5 7 9, ठीक है। नेक्स्ट नंबर देखिए, ये वाला नंबर होगा, ये वाला नहीं, ये वाला होता तो 11 होता इस पैटर्न से, ठीक है। अभी मिसिंग जो नंबर है इस पैटर्न में मिसिंग है 620 फिर 42, इस पैटर्न को आपको ढूंढना है। तो 6 से 20 का जो डिफरेंस है that is equal to 14, और 20 से 42 का डिफरेंस है 22, और दोनों के बीच का डिफरेंस है 8, तो इसके साथ भी 8 ऐड करेंगे तो 30 होगा। तो 42 के साथ 30 ऐड करेंगे तो 72, ये जो नंबर है 72। मैं फिर से एक बार रिपीट करता हूँ, 6 से 20 का डिफरेंस है 14, 14 से फिर प्लस यहाँ पे डिफरेंस है 22, तो इसके बीच में डिफरेंस है प्लस 8 का, और इसके साथ प्लस 8 करेंगे तो 30 का डिफरेंस आएगा। फिर अगर ऐड करेंगे तो 42 plus 32 that is equal to 72। तो सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 1 3 4 8 15 27। तो इसका पैटर्न को आपको ढूंढना है, 1 3 4। तो ये बहुत अच्छा एक reasoning है, बहुत ट्रिकी reasoning है। 1 3 4 करेंगे तो आपका आ रहा है, ऐड करेंगे तो आपका ये नंबर आ रहा है, फोर्थ वन नंबर आ रहा है, ठीक है। 3 प्लस 4 प्लस 8 करेंगे तो आपका 15 ये जो नंबर आ रहा है। 4 प्लस 8 प्लस 15 करेंगे तो आपका 27 नंबर आ रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियसली 8 प्लस 15 प्लस 27 करेंगे तो ये नंबर आएगा। तो 8 प्लस 15 23 और 27 ऐड करेंगे that is equal to 50। तो correct option is option C, that is the 50। Next question 2 15 41 80।
ये जो पैटर्न है टू फिफ्टीन फोर्टी वन और एट्टी, इसके बीच में देखिए जो डिफरेंस है टू से फिफ्टीन का जो डिफरेंस है that is equal to thirteen, फिर फिफ्टीन से फोर्टी वन ट्वेंटी सिक्स, फोर्टी वन से एट्टी का बात करेंगे अगर डिफरेंस करेंगे तो देखिए कितना आ रहा है, थर्टी नाइन आ रहा है। तो मतलब थर्टीन का मल्टीप्लाई है, thirteen into two twenty six, thirteen into three thirty nine, thirteen into four करेंगे that is equal to forty two. तो यहाँ पे देखिए thirteen into sorry thirteen into four करेंगे तो फिफ्टी टू, मतलब eighty plus fifty two that is equal to one thirty two. तो ऑप यहाँ पे देखिए वन थर्टी टू ऑप्शंस है, तो options D is the correct answer. So friends, thank you for watching the video.